नर्मदे हर, मात गंगे हर और इस बार सरस्वती हर। ये तीनों ट्रायोलॉजी मेरी आज कंप्लीट हो चुकी है। 2016 में मैं narmadaparikrama करी तो शास्त्रों में पता चला कि Ganga भी है, तो Ganga की कावड़ यात्रा करी। उसके बाद शास्त्रों में पता चला कि अगर तुम्हें पूरा चक्र कंप्लीट करना है तो सरस्वती माँ को लाना है। और इसी ट्रिप के लिए मैं माना गांव जा चुका हूँ जहाँ पे सरस्वती माँ है। मैं हमेशा अपनी वीडियो में ये ज़रूर कहता हूँ कि ये कोई आम ट्रैवल शो नहीं है, क्योंकि इसलिए कि जब मैं ट्रैवल करता हूँ तो मैं मटीरियलिस्टिक चीज़ों में अपनी खुशियाँ नहीं ढूंढता, जैसे कौन सा होटल, क्या खाना खाना है, कौन सी गाड़ी में जाएंगे, कहाँ जाएंगे, क्या पहनेंगे। मैं उन चीज़ों में खुशियाँ ढूंढता हूँ जिन चीज़ों में मेरे अपनों की खुशियाँ हैं। हमारे वो लोग जिनकी संस्कृति है, उस संस्कृति की रिस्पेक्ट करना और उसी से जो प्यार उनसे मिलता है और जो खुशी उनके चेहरे पे देखने को मिलती है, उससे मैं बहुत खुश होता हूँ। और इसीलिए मैंने अपनी ही संस्कृति की कहानियों के पीछे ट्रैवल करना शुरू किया। ट्रैवल करते वक्त अगर आप एक मिशन पे होते, कहानी के पीछे होते, एक मकसद के पीछे होते, तो वो जर्नी बहुत ब्यूटीफुल होती है। तो मेरी जर्नी भी कुछ ऐसी रही है। हर परिक्रमा के बाद मैंने ये ज़रूर कोशिश करी है कि मैं अपने गांव जाकर अपने गांव वालों को वो जल दूं जिस जल को लेके मैं अपने साथ इस कठोर परिक्रमा पे, इस कठोर तपस्या पे निकलता था। ये वो हमारे देश में महिलाओं का बहुत बड़ा योगदान है और मैं इन्हीं की परिक्रमा कर रहा हूँ, इन्हीं माओं की। बट हमारे कल्चर में, हमारे समाज में औरतों को घर से बाहर निकलने नहीं दिया गया था। तो ये कितनी ही औरतें हैं मेरे गांव की, कोई मेरी ताई हैं, कोई चाची हैं, जो कभी अपने घर से बाहर नहीं निकली होंगी, इस गांव से कभी बाहर नहीं निकली होंगी, ना इन्होंने कभी नर्मदा देखी होगी, शायद ही इन्होंने Ganga देखी होगी और सरस्वती तो इन्होंने बिल्कुल नहीं देखी होगी। पर मैं अपनी यात्रा करके उस कहानी के पीछे दौड़ के उसी जगह से अगर वही जल ला के इन्हें देता हूँ उस तपस्या से, तो इनका मन बहुत खुश होता है। इसलिए नहीं कि मैं उन्हें कुछ ऐसी अनमोल चीज़ दे रहा हूँ, उन्हें कोई अमर उन्हें पानी दे रहा हूँ जल पीने के लिए, पर ये खुशी कि उनकी जो संस्कृति है उसी संस्कृति को मैं रिस्पेक्ट कर रहा हूँ। ये बच्चे जो मेरे हाथ से जल ले रहे हैं, प्रसाद ले रहे हैं, ये भी बड़े होके कभी सोचेंगे कि वो हमें जल क्यों पिला रहा था, क्या था वो जल और कहाँ था वो जल। क्या ये भी आगे बढ़ के शायद किसी कहानी के पीछे ट्रैवल ज़रूर करें। हम सबको अपने अंदर एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए कि हम चाहे जीवन में कहीं भी हों, कुछ भी कार्य कर रहे हों, कुछ भी काम कर रहे हों, कोई भी बिजनेस या इंडस्ट्री में हो, हमें हमेशा हर साल एक बार ऐसी जगह ज़रूर जाना चाहिए जहाँ पे हम पहले नहीं गए हों।
हमें वहाँ की संस्कृति सीखनी चाहिए, वहाँ के लोगों के तौर तरीके भी जानने चाहिए, ना कि हम अपने तौर तरीके उनकी जगह पे ले जाके उनके कल्चर को छोड़कर अपना कल्चर उन्हें पढ़ाएं।